True Media ज्योतिष विज्ञान के सभी दर्शकों को हर हर महादेव। अक्सर लोगों की एक समस्या होती है कि अगर उन्हें कोई भी कार्य करना होता है तो वह शुभ मुहूर्त तलाशते हैं और कभी-कभी ऐसी स्थिति आ जाती है कि वह ज्योतिष के जानकारों से या ज्योतिषाचार्यों से, पंडितों से, ब्राह्मणों से पूछते हैं, लेकिन उनके सामने एक ही जवाब मिलता है कि आज कोई शुभ मुहूर्त नहीं है। और जब कोई शुभ मुहूर्त उन्हें नहीं मिल रहा होता है और कुछ कार्य ऐसे होते हैं कि जो उसी दिन करने होते हैं और यह परिस्थिति विकट हो जाती है, तो यह समस्या हो जाती है कि ऐसी स्थिति में हम करें तो क्या करें। तो ऐसी स्थिति में का ही एक जवाब है, वह है अभिजीत नक्षत्र। जब आपको कोई विशेष कार्य करना है और उस कार्य को करने के लिए आपको कोई भी शुभ समय, शुभ मुहूर्त नहीं मिल पा रहा है, तो आप उस कार्य को आंख बंद कर पूर्ण रूप से बिना किसी से पूछे, बिना किसी से जानकारी लिए अभिजीत नक्षत्र के अंदर आप उस कार्य को कर सकते हैं। अब यह अभिजीत नक्षत्र क्या है? वैसे हमारे जो 27 नक्षत्र होते हैं, लेकिन एक 28वां नक्षत्र भी होता है। यह नक्षत्र महर्षि वशिष्ठ जी ने खोजा था। जब वह आकाश के अंदर तारों की, नक्षत्रों की गणना कर रहे थे, तो अचानक से आकाश मंडल से जो गणना थी वह हट जाती है और एक नया नक्षत्र आ जाता है। वह विस्मित थे, लेकिन कुछ समय बाद ही वह पुनः नक्षत्र गायब हो जाता है और पुनः वह पुनः स्थिति आ जाती है। तो इस नक्षत्र की पहचान हुई। यह नक्षत्र प्रतिदिन ही प्रत्येक 24 घंटे में आपको दो बार प्राप्त होता है, लेकिन रात्रि का जो नक्षत्र है वह मान्य नहीं होता। अगर इमरजेंसी है तो आप उसे ले सकते हैं, लेकिन यह 24 घंटे में एक बार आपको अवश्य ही प्राप्त होता है और यह नक्षत्र आपका प्राप्त होता है दिन के 12 बजे। वैसे मुख्यतः तो इसका जो टाइम है 5-10 मिनट आगा पीछा चलता रहता है, लेकिन मुख्यतः आप इस टाइम को ऐसे समझ सकते हैं कि 12 बजने में 20 मिनट पहले 11:40 से लेकर के बारह बजकर बीस मिनट तक का जो समय होता है, यह जो समय होता है प्रतिदिन का, यह अभिजीत नक्षत्र कहा जाता है। इस नक्षत्र में सिर्फ आपको एक ही चीज़ याद रखनी है कि पश्चिम दिशा की यात्रा को छोड़कर आप कोई भी कार्य, जिस कार्य में आपको कोई नक्षत्र, कोई शुभ मुहूर्त नहीं मिल रहा है, कोई भी कार्य इस नक्षत्र, इस अभिजीत नक्षत्र में आप शुभारंभ कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अभिजीत नक्षत्र के अंदर आकाश से जो भी बुरी शक्तियों का प्रभाव होता है वह आकाश मंडल से हट जाता है और ईश्वर की जो सीधी नज़र होती है वह हम पृथ्वी पर, हम मनुष्यों पर पूर्ण रूप से सीधी नज़र होती है। तो जब ईश्वर के आप सानिध्य में, उनके नज़रों के सामने ही जब कोई भी कार्य, आप शुभ कार्य कर रहे हैं तो उस पर कोई भी बुरा प्रभाव, बुरा नक्षत्र उस पर प्रभाव नहीं डाल सकता। तो आपको यह समस्या जब भी सताए कि आपको आज कोई शुभ मुहूर्त नहीं है, तो आप अभिजीत नक्षत्र में आप उस कार्य का आरंभ कर सकते हैं, क्योंकि अभिजीत नक्षत्र का नाम ही है अभिजीत, यानी कि यह सदैव विजय ही दिलाता है, इसे यह अजेय है। तो इस नक्षत्र में, शुभ नक्षत्र में आप कोई भी कार्य कर सकते हैं। और यह समय होता है प्रतिदिन बारह बजे, दिन के बारह बजे का शुभ समय यह सदैव ही रहता है। और इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप हमारा True Media ज्योतिष विज्ञान को लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। हर हर महादेव।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।